माद्यमिक सिक्षा बोर्ड राजस्तान पिद्धाश स्रेश और kे विद्दायर्थियों के लिए एक प्रस्षण उनके दिमाग में बार बार आ रहा है कि परिक्षा प्रिक्षा परिवाज ने पुछे हैं अने के संभावना है क्योंकि पिछले वर्ष रही हैव वह सल्ड़ के प्रинаम मैं में आगए थे और इस वार दश्मी पक्षा का परिणाम जा वो जोन में आने की संभावना है क्योंकि पिछले वर्ष भी ये जोन में प्रकाशित वाता सबसे पहले विज्ञान और वानीजे के परिणाम आने की संभावना है माद्दिमिक सिक्सा बोर्ड से प्राप जानकारी के अनुसार कोपी जो है उनके वियलेशन का कारिय जो हो complete हो गया है और अब ये बारिमी कक्षा का almost complete है और दस तारिक के आज पास तक ये परिणाम जो है वो शिक्षकों और परिक्षकों के द्वारा भीज दिया जाएगा और उसके बाद में बोर्ड जो है वो परिक्षा प्रिणाम जारी करने की कावायच शुरू करेगा लेकिन इसमें 10-15 दिन का समय और लग जाता है तो आप ये समझे कि 20 मई के आज पास इसे प्लस माइनस 5 डेज हो सकते हैं ये प्रिणाम जारी हो जाएंगे और दस्वी कक्ष का भी कुछ प्रभावित हो लेकिन उसे ज्यादा प्रभावित नहीं कह सकते क्योंकि मार्थ में जैसे ही बारवी प्रिक्षा संपन हुई उनसे संबंदित विश्यों की कोपियां है वो शेक्षकों को बेज दे गई ती इसलिए वो यता समय तयार हो जाएगे निशीत है ल इसके लावा हमारे चैनल पर आपको मादेविक शिक्षा बॉर्ड के परशन पत्र डाउनलोड करने से लेकर पिछले वर्ष की परिक्षाओं के परशन पत्रों के हल भी फ्लब्द हो जाएंगे इसलिए करप्या चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके वीडियो जो हैं वो जहीं अब शिक्षा और रोजगार के समाजार हर सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन बेल दबाएं और इसे ज्यादा से जारा अपने रोस्तों में शेयर करें